So hi friends, प्याज के रस से करी पत्ते तक 8 नेचुरल चीज़ों जो मानसून में hairfall को कम कर सकते हैं। सो इन टिप्स को अपनाएं और अपनी बालों के hairfall को कम करें। सो फ्रेंड्स, पहले है aloe vera gel. Aloe vera scalp को स्मूथ करती है और स्मूथ करके hairgrowth को बढ़ाता है और स्कैल्प के पीएच लेवल को बेहतर करता है और साथ ही ये बालों को रूट से हेल्दी बनाती है, सिल्की और शाइनियर बनाती है। नेक्स्ट है नीम। नीम के पत्ते। नीम के पत्ते बहुत ही मेडिसिनल प्रॉपर्टीज होती है उसमें। सो इसमें एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज होती है, जिससे स्कैल्प क्लीन करके इन्फेक्शन से ये बचाती है। और आजकल सबसे बढ़िया है हमारे बालों के लिए कोकोनट ऑयल यानी नारियल का तेल। लेकिन आजकल फैशन के हिसाब से लोग और बहुत सारे ऑयल हैं जिसे इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट है नारियल का तेल। ये तेल स्कैल्प को अंदर से नरिश करके बालों को मजबूत बनाती है, जिसकी वजह से hairfall कम हो जाती है। और नारियल तेल हमारे बालों को नरिशमेंट देती है। सबसे अच्छा खाना है बालों के लिए, स्कैल्प के लिए नारियल का तेल। नेक्स्ट है, आजकल ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है अनियन का रस यानी प्याज का रस। मुझे थोड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि ये इसमें जो स्मेल होती है मुझे अच्छा नहीं लगता। सो इस वजह से मेरी बहुत कम है, लेकिन कुछ मैंने यूज़ किया है और ये काम भी करती है। और मेरे रिलेटिव से बोलते हैं कि हाँ, अनियन का जूस काम करती है। सो अनियन जूस में सल्फर होता है, जिससे स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होती है और बालों की ग्रोथ होती है। साथ ही इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी स्कैल्प के इन्फेक्शन को कम करती है और इन्फेक्शन के साथ लड़ने में मदद करती है। नेक्स्ट है करी पत्ता। करी पत्ता हर किसी के घर में मिल जाएगी। ये एक एंटीऑक्सीडेंट्स और ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स से भरपूर होती है, जिससे बालों की जड़ें मजबूत होती है और उनका टूटना भी कम हो जाती है। साथ ही आप बिना पैसे खर्च किए हुए आप इस फूल को अप्लाई कर सकते हैं। यह है गुड़हल का फूल, जो कि बालों के लिए वरदान है। इसे आप बालों की कलर भी कर सकते हैं, बालों की हेल्थ भी बेहतर कर सकते हैं। सो गुड़हल का फूल विटामिन्स, एमिनो एसिड और एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर होती है। इससे बाल नरिश होते हैं और बढ़ते भी हैं और रूट से भी ये मजबूत बनती है। और ये ग्रोथ बढ़ाने के साथ साथ आपकी बालों को नेचुरल काले बनाए रखती है, यानी ग्रेइंगनेस कम करती है, स्लो डाउन करती है और सफ़ेद बालों को ये रंगने में मदद करती है। इसका अगर पाउडर बना कर आप मेहंदी के साथ अप्लाई करेंगे तो ये आपके बालों को नेचुरली काले बनाए रखेगी, रिवर्स करेगी Greyhair को। नेक्स्ट है भृंगराज ऑयल। भृंगराज ऑयल के ऑलरेडी मेरे चैनल पर वीडियोज हैं, आप चाहें तो उन्हें भी देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, भृंगराज ये एक Ayurvedic हर्ब है जिससे hairgrowth बढ़ती है और बालों का गिरना भी कम हो जाती है।
सो आप भृंगराज का ऑयल भी अप्लाई कर सकते हैं या फिर भृंगराज का पाउडर मेहंदी में मिक्स करके घोल करके भी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप प्योर कोकोनट ऑयल में भृंगराज का पाउडर ऐड करके उसे 5 मिनट के लिए स्लो फ्लेम में कुक करके उसे भी अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट है ग्रीन टी। ग्रीन टी भी एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है और ग्रीन टी hairgrowth बढ़ाने के लिए बहुत अच्छी मानी जाती है। ग्रीन टी एक हेल्दी टी है जो कि लोग लेते भी हैं वेट लॉस करने के लिए, स्किन को सही रखने के लिए और साथ ही बालों की प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए। सो फ्रेंड्स, ये तो सारी चीज़ें हैं, मतलब Ayurvedic चीज़ें हैं जिसे इस्तेमाल करके आप अपनी बालों की hairfall को कम कर सकते हैं, बालों की प्रॉब्लम्स को कम कर सकते हैं, Greyhair को काले बना सकते हैं, सफ़ेद बालों को काले बना सकते हैं। साथ ही आप बालों के भी केयर करें, बालों की केयर करेंगे तभी आपके बाल स्ट्रॉन्ग बनेंगे, हेल्दी बनेंगे। और आजकल सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम है बाल का सफ़ेद हो जाना, वो भी धीरे धीरे स्लो डाउन हो जाएगी, कम हो जाएगी। और अपनी खान पान का भी ख्याल रखें। 7 से 8 चीज़ें ऐसे हैं जो आप वो बालों की ग्रोथ के लिए खा सकते हैं। अगर आपका इसका वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार कीजिए। साथ ही फ्रेंड्स, आप स्ट्रेस कम करें अपने लाइफ में और मेडिटेशन करें, योगा करें और अच्छी नींद लें तो आपकी बालों की प्रॉब्लम्स धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगी। यानी अगर आप चाहते हैं आपकी बालों की प्रॉब्लम्स जड़ से ख़त्म हो तो अपनी दिनचर्या का भी ख्याल रखें। So friends, that the video, thanks for watching. फिर मिलेंगे, bye, take care and God bless you all.